नमस्कार दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और यहाँ पे देखेंगे monthly in and out balance sheet बनाना Excel के अंदर किस तरह से बनाएंगे monthly stock in out and balance sheet. ठीक है, इसमें हम लोग कुछ परचेज करेंगे तो वो भी एंट्री करेंगे और हम लोग कितना उसके बाद स्टॉक रहा, कितना सेल किया, कितना आउट हुआ वो भी यहाँ पे लिखेंगे। ठीक है, और फाइनली जब रिपोर्ट मिलेगा मुझे क्लोजिंग बैलेंस रिपोर्ट यहाँ पे मिलेगा। ठीक है, और इतना ही नहीं, ये मंथ जैसे जनवरी मंथ का ये है In and Out। ठीक है, इसी तरह से हम लोग इसको कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हैं, फरवरी मंथ कर, कर सकते हैं, मार्च मंथ का कर सकते हैं एक्सेप्टर। ठीक है, आप जितना चाहे उतना मंथ का आप इसको बना सकते हो रिपोर्ट। ठीक है, इस टाइप का रिपोर्ट किस तरह से बनाते हैं पूरा डिटेल में देखेंगे, एक बाय स्टेप बाय स्टेप में बना के दिखाता हूं। ठीक है, तो देखिए सबसे पहला क्या करता हूं, इसको बनाने के लिए सबसे पहला मैं करता हूं न्यू सीट में जाऊंगा यहां से। ओके, यहां से मैं गया न्यू सीट में और यहां पे न्यू सीट ले आ गया है। ठीक है, अब क्या करना है, यहाँ पे जो पहले वाला सीट है ना, इसी सीट को जो आइटम्स है, यहाँ पे क्या है आइटम्स और सीरियल नंबर है आइटम्स। आपके पास जितना भी आइटम्स हो उसका सीरियल नंबर बना के आप यहाँ पे लिख सकते हो। वही चीज मैं यहाँ पे भी कर रहा हूँ, इस सीट के अंदर जो है यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ, क्या कर दिया, यहाँ पे सीरियल नंबर लिख दिया और आइटम्स लिख दिया। ठीक है, इतना होने के बाद ये हमारा कौन सा सीट बना रहा हूँ मैं, सपोज ये मैं जनवरी मंथ का जो है इन बना रहा हूँ, मतलब आप कितना परचेज कर रहे हो वो सीट बना रहा हूँ। तो जनवरी इन कर दे रहा हूँ इस सीट के अंदर। अगर इसी को जो है जनवरी का इन कर दिया हूँ, ओके। अगर आउट के लिए है तो यहाँ पे जनवरी आउट लिख देता हूँ। ओके, तो दो चीज मेरा काम हो गया, जनवरी इन में लिखूंगा तो इस सीट में अपडेट करूंगा, आउट में लिखूंगा तो इस सीट में अपडेट करूंगा। ठीक है, इतना होने के बाद यहाँ पे जो है आपको क्या होना चाहिए, यहाँ पे जो मेरा एक काम और होना चाहिए, क्या होना चाहिए, यहाँ पे जनवरी का जो है आप जो है जनवरी मंथ में स्टार्टिंग डे क्या होता है, फर्स्ट होता है, एंड डेट क्या होता है उसका थर्टी फर्स्ट होता है, करेक्ट। स्टार्टिंग जो है एंड होता है और, और थर्टी फर्स्ट एंड डेट होता है। आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पे होम बटन में जाना है और होम बटन पे जाने के बाद यहाँ पे एक आता है फिल ऑप्शन, आप फिल में जाइए और यहाँ पे जो है फिल सीरीज करके ऑप्शन आता है, यहाँ पे सीरीज पे जाइए। जैसे ही सीरीज पे जाइएगा तो यहाँ पे जो है रो सेलेक्टेड किया हुआ है, यहाँ से वन से लेके थर्टी फर्स्ट जनवरी मंथ कितने दिन का होता है, थर्टी फर्स्ट डे का होता है, यहाँ पे थर्टी फर्स्ट लिख दिया, इसको ओके कर दिया। तो देखो क्या होता है, यहाँ पे जो है हमारा क्या हो गया, ऑटोमेटिक जो है वन से लेके जो है थर्टी फर्स्ट तक का नंबर जो यहाँ पे जनरेट हो गया है। ठीक है, इतना होने के बाद जनरेट हो गया। इतना होने के बाद क्या करेंगे, इसको एक सेल को पकड़ेंगे और थोड़ा सा इसको छोटा कर देंगे। ठीक है, तो और इसको थोड़ा सा बड़ा कर देता हूं, ओके।
ओके, तो यहाँ क्या हो गया आपको जो है यहाँ पे इसका जो अगर आप चाहे तो यहाँ पे जो इसका साइज मैं थोड़ा सा 20 के आसपास रख लेता हूँ, ठीक है, या 19 के पास आप जितना भी चाहे इसका साइज जो है आप इसको फिक्स कर लो। ओके, इतना हो गया। इतना होने के बाद, इतना होने के बाद नेक्स्ट काम क्या करना है, यहाँ से 1 से लेके 31 तक जो है आपका सेल यहाँ पे हो चुका है। नेक्स्ट आप इसको बॉर्डर लगाना चाहते हैं, इस पे जो है आप यहाँ पे क्लिक कर लो और यहाँ से जो है आप इस पे बॉर्डर लगा दीजिए और यहाँ पे मिडिल में करना चाहते हैं इसको मिडिल में कर दीजिए। चलिए सभी डेट का हो गया। यहाँ पे जो है नेक्स्ट काम क्या करना है, यहाँ पे जो आपको क्लोजिंग बैलेंस चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ क्लोजिंग बैलेंस में आप क्या लिखोगे, यहाँ पे, यहाँ पे लिख देता हूँ क्लोजिंग, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस, क्लोजिंग बैलेंस के लिए भी जो है इसका जो है मैं यही फॉर्मेट रखता हूँ। इस फॉर्मेट में जाके इसको जस्ट क्लिक कर दे रहा हूँ और यहाँ पे जाके यहाँ पे रैप टेक्स्ट है, इसको आप रैप टेक्स्ट कर दीजिए और इसको थोड़ा सा बढ़ाना चाहते हैं बढ़ा दीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे इसको क्लिक कर दीजिए तो ये जो है थोड़ा एडजस्ट हो जाएगा और इसको भी चाहे तो आप इसमें कर दीजिए। ओके, चलिए यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस हो गया, यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस हो गया, यहाँ पे जो है क्लोजिंग बैलेंस इस तरह से लिख दिया बैलेंस। ओके, अब क्या करना है, यहाँ पे ये वाला जो फॉर्मेट है ना, इस फॉर्मेट को आप जो है यहाँ पे जो भी कलर देना चाहे आप देके इसको खत्म कर दीजिए और यहाँ पे जो है इसको भी यहाँ पे बॉर्डर लगा दीजिए। ओके, इतना काम हो गया, आपका डिजाइन कुछ रेडी हो गया। और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे परचेज रिकॉर्ड लिखा हुआ ना, तो सेम परचेज रिकॉर्ड वहां पे भी मैं लिख देता हूँ, इसी को जस्ट कॉपी कर लेता हूँ। और इस सीट में जाने के बाद जो है ना यहाँ पे आपको क्या करना है, ये पूरा सीट है ना, ये पूरा को पकड़िए ऊपर में, पकड़ने के बाद यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर है ना, आप मर्ज एंड सेंटर कर दीजिए। और यहाँ पे जो है जो सीट लिखना है, जो भी लिखना आप इस पे लिख दीजिए परचेज रिकॉर्ड में, इसको ये वाला कर देता हूँ। यहाँ से इसका साइज बढ़ाना चाहते हैं तब बढ़ा दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका परचेज रिकॉर्ड, ठीक है। तो परचेज रिकॉर्ड हो गया, वो भी आप कर लीजिए। और इसका जो है आप चाहे तो यहाँ जो फिल ऑप्शन है, ये जो फिल ऑप्शन में आप जो भी चाहे यहाँ पे कलर देके यहाँ पे फिल कर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया आपका परचेज रिकॉर्ड हो गया, यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस हो गया। ओके, ये जनवरी का इन हो गया। इसके नीचे आप जो भी आइटम चाहे इसके अंदर आप लिखना चाहे तो लिख सकते हो। इतना हो गया। इतना होने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे जो क्लोजिंग बैलेंस होगा यहाँ पे एक फार्मूला लगाना है। क्या फार्मूला लगाना है, देखिए इक्वल टू लिखेंगे और यहाँ पे लिखेंगे सम, और यहाँ पे सम लिखेंगे और सम लिखने के बाद ना ये वाला सेल ऊपर वाला 1 से 31 है ना, इसको सेलेक्ट कर लीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे 0 आ गया, मतलब यहाँ पे सम क्या कर दिया, सी फोर से ए जी फोर तक, यहाँ तक जो है इससे है यहाँ तक पूरा सेलेक्ट करके इसको सम कर दिया और एंटर प्रेस कर दिया। और इसी को जो है आप नीचे की ओर ड्रैग कर दोगे तो यहाँ पे जो है जितना भी चाहे ड्रैग कर दीजिए, उसको मिडिल में रख दीजिए। ओके, अब क्या होगा इस सीट पे जो भी चीज आप परचेज की, जैसे जनवरी मंथ में सपोज सिक्स तारीख को जो आप कुछ क्वांटिटी जो परचेज किए तो यहाँ पे सिक्सटी फाइव हो गया। नेक्स्ट डेट में आप कुछ भी और भी परचेज किए तो वो भी एंटर किए, देखिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ रहा है। यहाँ पे कुछ और भी परचेज किए हो, फाइल परचेज किए हो या रबर परचेज किए हो, आप जो भी परचेज करोगे ना यहाँ पे जितना भी आप एंट्री करोगे, जिस भी डेट में आप परचेज किया एंट्री करोगे तो ये जो क्लोजिंग बैलेंस है ये ऑटोमेटिक जो है अपडेट हो रहा है, ठीक है। इसका साइज थोड़ा सा बढ़ा देता हूं मैं, इसको कर देता हूं ओके। तो देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पे अपडेट हो रहा है। अगर जिस भी डेट में आप कुछ भी क्वांटिटी कर दोगे उसको एंट्री करोगे तो ये जो क्लोजिंग बैलेंस में यहाँ पे अपडेट होता रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कुछ भी एंट्री करने की ऑटोमेटिक यहाँ पे अपडेट हो रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गई परचेज रिकॉर्ड कि आप जो भी डेट है यहाँ पे जनवरी मंथ है, आप जो भी डेट में अपडेट करोगे वो जो है यहाँ पे अपडेट होता रहेगा, ठीक है। सिंपल सा फार्मूला था। इसी को आउट के लिए बनाना है तो आउट के लिए बस सिंपल सा मैं इसी को सेम सीट को जस्ट कॉपी कर लेता हूं, मैं कुछ नहीं करने वाला, ठीक है। इसी सीट को कॉपी करके यहाँ पे जो है पेस्ट कर देता हूं। आप जब नॉर्मली पेस्ट करोगे तो इस टाइप का पेस्ट आएगा, ठीक है। ये कभी इसका साइज यूज नहीं होगा तो कोई बात नहीं, आप पेस्ट कर दिए। फिर से यहाँ पे जो है उसी पे जाइए, पेस्ट स्पेशल पे जाइए। पेस्ट स्पेशल पे आपको कॉलम विड्थ का ऑप्शन मिलता है, आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए, इसको ओके कर दीजिए, तो आपका जो यहाँ पे विड्थ का जो साइज था वो भी जो है यहाँ पे एडजस्ट हो चुका है, ठीक है। तो सभी कुछ आपको जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे एडजस्ट होके यहाँ पे आ चुका है। इसका थोड़ा बहुत साइज इधर उधर गया तो आप यहाँ पे मैनेज कर लीजिए, ओके। और चीज क्या करना है, यहाँ पे जो है एस्केप दबाता हूँ और ओके, यहाँ पे जो बॉर्डर लगाना है तो यहाँ पे जो है इससे लेके आप थिक बॉर्डर भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा अच्छा लगे। यहाँ पे क्लोजिंग बैलेंस किस तरह से हो गया। आउट में क्या है ना, यहाँ पे जो आउट है तो ये जनवरी आउट, आउट के लिए यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो है मैं लिखूंगा, क्या लिखूंगा यहाँ पे आउट के लिए, देखिए पुराने सीट में मैंने क्या लिखा था, यहाँ पे जनवरी In/Out है, यहाँ पे monthly stock in and out, ठीक है। बस वही चीज आप यहाँ पे लिखते और यहाँ पे ओपनिंग स्टॉक एक और है तो उसको भी ऐड कर देंगे इसमें, ठीक है। चलिए आउट के लिए मैंने यहाँ पे क्या लिख दिया, यहाँ पे monthly stock in and out balance, okay. चलिए इतना हो गया, इतना लिख लिया, ओके, इतना तो आप कर सकते हो, ठीक है। अभी क्या करिए, पुराना वाला जो फार्मूला था ना, इसको जो कॉपी किया था इसको डिलीट कर दीजिए, ओके। अब नेक्स्ट बात आती है जनवरी का ये जो है इन वाला सीट किस तरह से बनाया वो आपको क्लियर है, समझ में आ गया किस तरह से बनाया। आउट के लिए क्या करेंगे ना, यहाँ पे एक और जो है इंसर्ट कर देता हूं, ठीक है। यहाँ पे इंसर्ट कर देता हूं, क्या इंसर्ट करूंगा, यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे क्या लिखूंगा, ओपनिंग, ओपनिंग बैलेंस।
ओपनिंग बैलेंस कितना था, ठीक है। इसको बड़ा हो गया तो कोई बात नहीं, यहाँ पे वेरैप टेक्स्ट कर देता हूँ, उसके बाद इसको थोड़ा सा इधर कर देता हूँ और इसका साइज थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ, तो ये जो है एडजस्ट हो जाएगा आपके। तो आप अपने अनुसार इसका डिजाइन विजाइन जितना भी करना चाहते हैं वो आप कर सकते हो, तो उसके लिए दिक्कत नहीं है। ओके, चलिए इतना हो गया। तो अब बात करते हैं यहाँ पे ओपनिंग बैलेंस। ये जनवरी का इन तो हो गया, यहाँ पे, यहाँ पे आउट हो गया। आउट में जो है आप क्या परचेज कर रहे हो इसमें लिखोगे, क्या सेलिंग कर रहे हो मतलब आउटसाइड के दे, दे रहे हो वो जो है इस सीट में मेंटेन करेंगे। तो इस सीट में जो मेंटेन करेंगे वो कैसे मेंटेन करेंगे देखिए। ओके, इन मैंने आपने देख लिया, आउट के लिए क्या करना आपको जो ओपनिंग बैलेंस है ना, इस बैलेंस में मैं इक्वल टू लिखूंगा और यहाँ का जो है जनवरी का जो क्लोजिंग है ना, इस क्लोजिंग वाले को सेलेक्ट करूंगा और एंटर प्रेस करूंगा। देखिए क्या किया मैंने यहाँ पे, फिर से करके दिखाता हूँ। नोटबुक को यहाँ पे इक्वल टू किया और इक्वल टू करने के बाद जो है इन वाला जो है ना, ये जो है इसका क्लोजिंग है ना, इसको प्रेस किया और एंटर प्रेस कर दिया, तो वहां का जो क्लोजिंग है यहाँ पे जो ओपनिंग हो गया। इसी को नीचे की ओर ड्रैग कर दीजिएगा ना तो आपका सारा सेट यहाँ पे बन के रेडी हो गया। देखो इसका जो भी है यहाँ पे बॉटल कितना 35, तो यहाँ पे जनवरी का आउट में कितना 35 आ गया। ओके, अब तो हो गया ये जो है ओपनिंग हो गया। अब जैसे जैसे आपको आउट कर रहे हो ना, स्टॉक जब आउट जाएगा, आप इशू कर रहे हो किसी को या सेल कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, तो यहाँ पे अगर कुछ भी से जब सपोज 11 तारीख को 45 नंबर आपने सेल किया या इशू किया किसी को, तो क्लोजिंग बैलेंस आपको कितना दिखना चाहिए, यहाँ पे दिखना चाहिए। तो इसके लिए क्या करूंगा, यहाँ पे फार्मूला लगाऊंगा इक्वल टू, इक्वल टू लगा के ये वाला प्लेस करूंगा। ओके, इसमें से माइनस होना चाहिए, क्या माइनस होना चाहिए, यहाँ पे लिखूंगा सम फार्मूला, ठीक है, क्या लिखूंगा, सम फार्मूला लिखूंगा। और सम फार्मूला में जाके ये जो 1 से लेके जो है थर्टी फर्स्ट तक जो है ना, इसको सेलेक्ट कर लूंगा। देखिए कहाँ तक, ए एच फोर तक आया, ए एच फोर तक सेलेक्ट किया और इसको ब्रैकेट को क्लोज किया, एंटर प्रेस कर दिया। देखिए यहाँ पे क्या होगा, 109 अभी बचा है, ठीक है। इसी को मैं नीचे की ओर ड्रैग करूंगा इसी फॉर्मूला को, तो देखिए क्या हो गया, 35 बचा हुआ था, 35 है। अगर इसी 35 में से मैं 20 तारीख को किसी को इशू कर दिया, 25 नंबर इशू कर दिया, देखो यहाँ पे कितना बच रहा है, 10 नंबर बचा हुआ बैलेंस है। इसी बोतल में अभी 10 नंबर बचा हुआ है, इनमें जाके 21 तारीख को मैंने 20 नंबर जो है ऐड किया हूं। देखो बैलेंस 50 नंबर बचा हुआ, पहले कितना था यहाँ 10, अभी देखो 20 नंबर ऐड हो गया, 30 नंबर यहाँ पे हो गया। इस तरह से तो आप जो है कुछ भी एंट्री करोगे ना यहाँ पे, वो जो है ऑटोमेटिक ये आपका क्लोजिंग बैलेंस यहाँ पे दिखता रहेगा। आप यहाँ पे आउट कर रहा है स्टॉक जो है आउट हो रहा है, तो ये जो आपको यहाँ पे दिखता रहेगा।
ठीक है, तो ये बात हो गई आउट की। इन के लिए आप इस सीट में इन करो, कुछ भी इन करो, यहाँ पे जो है आपको क्लोजिंग बैलेंस 112 दिखा रहा है। ठीक है, किसका अभी दिखा है 112 फाइल का, इसमें देखिए फाइल का 112 है, यहाँ पे 112 बैलेंस है। अगर आप किसी को इशू करोगे 56 नंबर तो वो आ गए। ये तो बात हो गई जनवरी मंथ का, हमने जनवरी मंथ का ये बना लिया इन एंड आउट। अब फरवरी मंथ का भी मुझे बनाना है तो क्या करेंगे, फरवरी मंथ का भी बनाने के लिए वही काम, न्यू सेट ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद जो है आप जो है यहाँ पे फरवरी मंथ लिख सकते हो। आइदर आप मुझे नहीं लिखना है आपको, चलिए इसी सीट को जो इन वाला था, इन एंड आउट, जनवरी वाला इन है ना, कंट्रोल बटन प्रेस करेंगे। क्या बटन प्रेस करेंगे, कंट्रोल बटन प्रेस करेंगे, या तो इसको यहाँ पे मूव करेंगे। तो देखो जनवरी वाला सीट एक और यहाँ पे जेन टू करके आ गया। इसको जाके रीनेम कर दीजिए, आप राइट क्लिक कीजिए, रीनेम कर दीजिए और इसको मैं लिख देता हूँ F E V February in, February का इन कर देता हूं। या तो आप चाहे तो यहाँ पे कंट्रोल बटन करके मूव कर सकते हो। दूसरा काम क्या है, फरवरी इन का हो गया और फरवरी इन जब से कर गया तो इसको क्या करूंगा मैं, इसको पूरा डिलीट कर दूंगा। क्या कर दिया, डिलीट, डिलीट कर दिया। तो फरवरी का जो इन जो है अभी पूरा बैलेंस जीरो हो गया। यहाँ पे जो जो फरवरी में परचेज करोगे वो जो है यहाँ पे एंट्री करोगे तो ये सीट ऑटोमेटिक आएगा। अब जनवरी के जगह फरवरी का आउट भी होना चाहिए, तो इसको सीट को जो है जनवरी को यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे। देखिएगा दूसरा तरीका बना रहा हूं, ये इसको क्या करूंगा, राइट क्लिक करूंगा यहाँ पे लाके। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए क्या है, मूव और कॉपी। तो इसको क्या कर रहा हूं, मूव और कॉपी सीट करूंगा। और मूव और कॉपी सीट में जो इस सीट का क्या नाम है, बुक थ्री लिखा हुआ है, तो जो भी सीट लिखा हुआ है वो सीट का नाम ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसको कहाँ चाहिए मुझे, देखिए फर्स्ट सीट है जनवरी इन, सेकेंड सीट है जनवरी आउट, थर्ड सीट है फरवरी इन और मूव टू एंड। मैं इसको कर देता हूँ मूव टू एंड और यहाँ पे क्रिएट ए कॉपी है ना, इस पे क्लिक कर देता हूँ, इसको ओके कर देता हूँ। देखिए जनवरी आउट का जो है दूसरा सीट यहाँ पे बन के रेडी हो गया। तो यहाँ पे जनवरी फरवरी इन हो गया। यहाँ पे इसका रीनेम करूंगा राइट क्लिक करके और इसको रीनेम कर दूंगा एफ ई बी और फेब आउट। ये क्या हो गया, फरवरी का आउट हो गया। फरवरी का आउट जो ये पुराना डेटा है ना इसमें से, इसको भी क्या करूंगा मैं यहां से डिलीट कर देता हूं। क्या किया, डिलीट कर दिया। ये ओपनिंग बैलेंस है ना, इस फार्मूला को भी मैं डिलीट कर देता हूं। ओके, बस इतना काम कर दिया, बाकी सबको रहने दीजिए। अब देखिए क्या होगा, इस सीट का जो जनवरी का आउट है, जनवरी का जो आउट है, जो बैलेंस है, यही बैलेंस बचा हुआ आपके साथ, तो फरवरी का इन में ये है और फरवरी का जब आउट होगा ना, इस टाइम जो आपका बैलेंस होगा ओपनिंग बैलेंस, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे ट्रिक से सुनिएगा, इसको इक्वल टू करूंगा और जो ये फरवरी है ना, फरवरी का पहले प्रीवियस मंथ जनवरी, इसका जो आउट का था, इसका जो बैलेंस शीट है, इसको आप क्लिक कर दीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। देखिए जनवरी का जो क्लोजिंग था वो सभी क्या हो गया, फरवरी का आउट में आ गया है। अब इसी फार्मूला को नीचे की ओर ड्रैग कर दीजिए। ओके, ये तो हो गया इस जनवरी मंथ का जो बचा हुआ बैलेंस था वो सभी फरवरी आउट में ऐड हो गया, ठीक है। ये तो बात हो गई एक बात। दूसरी बात क्या है कि यहाँ पे फरवरी मंथ में भी आप परचेज करोगे ना तो इसका भी डेटा आपको आना चाहिए। तो फरवरी आउट में जो ये जो फॉर्मूला है इसी फॉर्मूला पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे जो है आप प्लस का निशान दीजिए और प्लस का निशान देके फरवरी इन में जाइए और फरवरी इन का जो क्लोजिंग बैलेंस है ना ये वाला, इसको सेलेक्ट कर लीजिए और एंटर प्रेस कर दीजिए। देखिए ये जो फॉर्मूला यहाँ पे ऐड हो गया, दोनों ऐड होने के बाद आप इसी फॉर्मूला को नीचे की ओर ड्रैग कर दीजिए, ठीक है। तो अब देखिए क्या काम होता है। अभी कितना है फरवरी आउट में, 109 जो है ओपनिंग बैलेंस है। चलिए फरवरी में सेकेंड तारीख को मैंने 56 नंबर कुछ परचेज किया, ये देखिए फरवरी आउट में ये ऐड हो गया, ऐड हो गया ना। ओके, यहाँ देखिए 11 नंबर यहाँ पे कीट का जो है कुछ यहाँ पे 11 नंबर दिखा रहा है। फरवरी इन में जाऊंगा और यहाँ पे कीट का जो है वहां पे 11 नंबर दिखा रहा था, 56 नंबर यहाँ पे परचेज किया, तो देखो क्या हो गया, ऐड हो गया यहाँ पे 11 नंबर था, 57 नंबर हो गया। ओके, तो यहाँ पे जो एंड बैलेंस दिखा रहा क्लोजिंग बैलेंस, इसी में आप जब फरवरी मंथ में कुछ इशू करोगे किसी को तो देखिए यहाँ पे माइनस हो रहा है। इसी तरह से इसमें जो अगर कुछ भी इशू किया तो देखो यहाँ पे बैलेंस बच रहा है, यहाँ पे इस तारीख को मैच किया ये भी जीरो बच गया। इस तरह से जो है हम लोग यहाँ पे देखिए जीरो है, अभी आप इसी में परचेज किया कुछ भी और भी परचेज किया तो देखो ऐड हो गया यहाँ पे। इस तरह से जो हम लोग फरवरी आउट का भी डेटा जो है आप अपडेट कर सकते हो और नेक्स्ट मंथ का बना सकते हैं। हमने कितना मंथ का बनाया, जनवरी मंथ का बनाया इन आउट, फरवरी का इन बनाया, फरवरी का आउट बनाया। चलिए मान के चलिए फरवरी का भी खत्म हो गया, मार्च मंथ आ गया। मार्च का डेटा किस तरह से बनाएंगे, बस वही काम। मार्च के लिए क्या करेंगे, फेब का जो इन है इसमें जाइए, मूव और कॉपी में जाइए, मूव टू एंड कीजिए, क्रिएट ए कॉपी कीजिए, इसको ओके कर दीजिए। ये कौन सा मंथ हो गया, इसको रीनेम कर दीजिए और रीनेम में क्या हो गया, ये मार्च का हो गया, ये मार्च का हो गया, ओके, मार्च का कौन सा हो गया, इन हो गया, इन कर दीजिए, ठीक है। रीनेम करके बाकी सब जो डेटा था इसमें का, इस डेटा को जो है आप डिलीट कर दो, क्लोजिंग बैलेंस जीरो जीरो बचा, मार्च का हो गया, ओके। अब मार्च का इन हो गया, मार्च का आउट भी चाहिए, कोई बात नहीं, फरवरी का जो आउट है इसी को जो है राइट क्लिक कीजिए, कॉपी और मूव में क्लिक कीजिए, यहाँ पे मूव टू एंड कीजिए, क्रिएट ए कॉपी कीजिए, इसको ओके कर दीजिए। देखो यहाँ पे रीनेम कीजिए इसको, ये कौन सा रीनेम में जाने के बाद यहाँ पे कौन सा हो गया, एम ए आर मार्च का, ये क्या हो गया, आउट हो गया, ओके, आउट में भी जाने के बाद आपको क्या क्या बताया था, जितना भी डेटा था उस डेटा को डिलीट कर दीजिए। ये जो ओपनिंग बैलेंस वाला है इसको भी आप क्या कर दो, डिलीट कर दो। यही काम रिपीट किया था फरवरी में, रिपीट कर दो। अब इसको जो ओपनिंग बैलेंस पे क्लिक करना है, यहाँ पे इक्वल टू प्रेस कीजिए। मार्च से पहले कौन सा मंथ था, फरवरी का, फरवरी का आउट में जाएंगे और यहाँ पे जो क्लोजिंग बैलेंस था उसको क्लिक करेंगे, एंटर प्रेस करेंगे और इसी फॉर्मूला को नीचे की ओर ड्रैग करेंगे। ये मार्च का आउट का हो गया बैलेंस। मार्च में जो परचेज करेंगे वो तो यहाँ पे आएगा, उसको भी ऐड करना है। तो मार्च के आउट में जाएंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल टू लिखिए, मार्च के इन में जाइए और क्लोजिंग बैलेंस वाला ना इसको क्लिक कीजिए और एंटर प्रेस कीजिए। अब इस फार्मूला को नीचे की ओर ड्रैग कर दीजिए। इस तरह से आप जो है कुछ भी अपडेट करोगे तो ये अपडेट होता रहेगा। आप इन भी करोगे, इसमें किसी भी डेट में इन करोगे तो वो भी ऑटोमेटिक यहाँ पे आपके सीट में जो ऑटोमेटिक अपडेट होता रहेगा। ठीक है, इस तरह से आप चाहे तो पूरा ईयर का जो है डेटा आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हो, आप बना सकते हो। किस तरह से किया, क्या किया, आपको पता चला। ठीक है, अगर कुछ भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखो। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रैक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, और ये सीट जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहां से आप इस सीट को download कर सकते हो। Okay, so thank you.